सर्दियाँ स्टार्ट होते ही फटी एड़ियों की प्रॉब्लम हमें सताने लगती है। साथ में बहुत सारे लोगों को ये साल भर ये प्रॉब्लम सताती है। तो इसके लिए आपके लिए मैं एक रेमेडी लाई हूँ, बहुत सिंपल है और फटी एड़िए से आप मुक्त हो जाएंगे। तो वीडियो को प्लीज़ कंप्लीट देखिए।
Guys welcome to my channel friends, मैं हूं दीक्षा और मेरे चैनल पर स्किन केयर और हेयर केयर से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मैं अपलोड करती हूँ। अगर आपको अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सर्दियों में एक मेन प्रॉब्लम हो जाती है, वो मीन्स बहुत सारी 80% जो वुमेन्स होती है उनको ये प्रॉब्लम होती है, वो है एड़ियों का फटना, एड़ियों में क्रैक्स आ जाना, रूखे हो जाना, ड्राई हो जाना। और अगर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है तो वो सर्दियों में बहुत ज़्यादा हो जाती है। ओके, तो अगर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है तो आज जो रेमेडी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ उसे आप स्टार्ट कर दीजिए, लगाना स्टार्ट कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपकी जो एड़िया है वो मुलायम रहेगी, उसमें नमी बरकरार रहेगी और आपकी एड़िया ड्राई नहीं होगी और फटेगी नहीं। बहुत सारी वुमेन्स ऐसी होती है उनको थोड़ा बहुत ये प्रॉब्लम तो होता ही है, लेकिन जब सर्दियाँ आ जाती है तो उनकी जो क्रैक्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, उसमें से कई बार खून भी आ जाता है। तो इस टाइम हम बहुत सारे ऐसे क्रीम्स होते हैं वो लगाते हैं, लेकिन फिर भी हमें आराम नहीं मिलता है। आज आपसे एक ऐसी DIY मैं शेयर करने वाली हूँ, उसे आप स्टोर करके रख दीजिए, एक या दो महीना आराम से आप इसे स्टोर कर सकते हैं। और लगाना है आपको जैसे नॉर्मली हम मलहम लगाते हैं, लेकिन लगाने से पहले आपको क्या करना है, आपकी जो पैर है उसे अच्छे से वॉश कर लेना है। जो प्यूमिक स्टोन होता है या जो ब्रश होता है उससे आपको एड़ियों को साफ कर लेना है ताकि उसमें कोई डर्ट ना रहे। और रात को सोने से पहले आपको इसे लगाना है, अच्छे से लगा लीजिए, थोड़ा सा मसाज करिए ताकि जो भी DIY है, जो भी क्रीम हमने बनाई है वो आपके एड़िए जो क्रैक्स हो उसके अंदर तक जाए और आपको इसका इफेक्ट मिले। तो रेमेडी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, साइड इफेक्ट कुछ नहीं होगा, होगा तो आपको इससे फ़ायदा ही होगा। इसको बनाने का तरीका भी बहुत आसान है और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो भी बहुत सिंपल है, ईजीली आपको घर में मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट, तो वीडियो को कहीं स्किप मत करिए।
तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें क्या यूज़ करना है, तो यहाँ हमें यूज़ करना है देसी घी, जो गाय का घी होता है वो आपको लेना है वन स्पून। बहुत सिंपल रेमेडी है दोस्तों, आप देखते चौंक जाओगे कि ये इतनी सिंपल रेमेडी, जी हाँ, लेकिन इसका इफेक्ट जो है वन थाउजेंड परसेंट आपको मिलेगा। आपको इसमें नेक्स्ट डालना है वैक्स। वैक्स मीन जो हमारे घर में कैंडल्स होते हैं, जो टुकड़े बच जाते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपको इसे हाथ पे भी लगाना है तो जो एक वैक्स मिलता है जो केमिकल नहीं होता है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन एडियो पे इसे लगाने के लिए आप ये घर के जो कैंडल्स होते हैं उसे यूज़ कर सकते हैं। और आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा मेल्ट कर लेना है इस तरीके से। ओके, ये हो गया हमारा घी और कैंडल्स मेल्ट हो गए। तो आपको क्या करना है, एक शीशे का जार लीजिए या बाउल लीजिए या कोई कंटेनर लीजिए, उसको आपको इसमें जमाना है क्योंकि ये जम जाएगा। हम डालते ही ये जम जाएगा। इसमें है घी और इसमें है वैक्स, तो दोनों बहुत अच्छे अच्छे से जम जाते हैं। और इसमें हम नेक्स्ट डालने वाले हैं थोड़ा सा कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल आपको डालना ही है। अगर आपके पास कोकोनट ऑयल नहीं है, आप ऑप्शन की तरह आप इसमें आलमंड ऑयल के कुछ ड्रॉप्स डाल सकते हैं या आप विटामिन ई की कैप्सूल भी एक डाल सकते हैं। ओके, तो ये बहुत जल्दी जम जाएगा और ऐसा नहीं कि आपको लगाने के टाइम ये मीन्स निकलेगा नहीं, नहीं, जैसे हम वैसलीन लगाते हैं या कोई जेली लगाते हैं उस तरीके से निकल जाएगा। अच्छे से आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको मैं यहाँ बोलना चाहूँगी कि ये आपको आपके हाथों पे नहीं लगाना है। ध्यान से सुनिए, आपको आपके हाथों पे नहीं लगाना है क्योंकि हमने इसमें कैंडल का वैक्स मिक्स किया है। तो इसके लिए आपको सिर्फ इसे आपके पैरों पे, एड़ियों पे या फटे क्रैक्स पे अच्छे से धोकर रात के टाइम लगाना है। लगाकर आपको क्या करना है, सॉक्स पहन लेना है। तो थोड़ी देर के बाद ये हमारा वैक्स रेडी हो चुका था। आप देख सकते हैं ये वैक्स बहुत ही अच्छे से आप लगा सकते हो और बहुत ही इफ़ेक्टिव है। देसी घी आपको मालूम है कितना अच्छा होता है हमारी स्किन के लिए, हेल्थ के लिए। तो यह मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। ऑलरेडी मैंने इसे दो तीन बार यूज़ कर चुकी हूँ मैं और मुझे इफ़ेक्ट बहुत अच्छा मिला है। अगर आपकी ज़्यादा क्रैक्स हो तो आप मीन्स अच्छे से धोकर उसे लगा लीजिए। यहाँ मुझे कोई क्रैक्स नहीं है, थोड़ा बहुत ठंड के कारण पैर ऐसे हो जाते हैं, लेकिन अगर आपको क्रैक्स हो तो आपके पैरों पे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट करने वाली है। थोड़ा ट्रस्ट के साथ इसे इस्तेमाल करिए, रात के टाइम इस्तेमाल करिए, सॉक्स पहनिए, रोज़ आपको लगाना है, ध्यान रखिए आपको रोज़ लगाना है। रेमेडी इफ़ेक्टिव है लेकिन आपको कंटिन्यू यूज़ करना है। तो वीडियो कैसे लगता है कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए।
तो जो रेमेडी हमने बनाई है अमेजिंग है क्रैक्स के लिए, स्टोर करके रख दीजिए, रात को सोने से पहले लगाइए। मैंने जैसे बोला है क्रैक्स को आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है और बाद में इसे अप्लाई करना है ताकि कोई डर्ट हो और उस पर से आप ये मलहम लगा रहे हो तो फिर कोई इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है। तो इसके लिए पहले साफ़ कर लीजिए, फिर आप इसे लगाइए। इसे ज़रूर ट्राई करिए। अगर थोड़ी सी भी आपको आपको प्रॉब्लम है या थोड़ा रूखापन आपको लग रहा है, ड्राई हो चुकी है, तो भी आप इसे लगा सकते हैं। तो इसे बनाइए, लगाइए और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करिए। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।